हेलो फ्रेंज, वेलकम टो माई यूटूब चैनल टेस्टी फूड विद पम्मी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू की क्रिस्पी और क्रंची चिप्स की रेसिपी इस चिप्स को बना कर आप तीन साल तक इस्टोर करके रख सकते हो जब ही आपके घर में कोई गेश्ट आए या फिर आपको चाय के साथ खाने का मन करें तो फटा फट आप इसे तल कर चटपटा चिप्स बना सकते हैं तो चले स्टार्ट करते हैं आलू के चिप्स बनाने के लिए हम यहां एक केजी आलू को छील कर अच्छे से पानी से वास कर लिए हैं नेक्ट एक बड़तन में हम पानी लिए हैं इसमें हम एक टीस्पूर फिटिक्री पहले से ही डाल दिये हैं अब इसके उपर हम ग्रेटर को रखेंगे और एक आलू को उठा कर हम इस प्रकार से ग्रेट कर लेंगे पिटिक्री के खासियत यह हैं कि इसे पानी में डालने से आलू काले नहीं पड़ेंगे इसे प्रकार से हम सारे आलू को ग्रेट कर लेंगे यह हम सारे आलू को ग्रेट कर लिये हैं मैं आपको इसका थीकनिस दिखाती हूँ यह पहुत ज्यादा मोटा भी नहीं है और ज्यादा पतला भी नहीं है अब इसे हम फिटिक्रिय के पानी में तीन से चार घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे तीन घंटे हो गए हैं अब इसे हम पान से छे पानी में अच्छे से धो कर साफ कर लिये हैं यह देखिए पानी एक्तम साफ है नेख्ठमिक बर्तन में वन एंड़ाफ लेटर पानी लिये हैं इसे हम अच्छे से उबाल लेंगे पानी में उबाल आ गया है इसमें हम एक इस्पून नमक एड़ करेंगे वन एंड हाफ टी इस्पून बेकिंग सोडा डालेंगे आप चाहे तो इसमें फूट कलर भी डाल सकते हैं हम इसमें कोई भी आर्टिफीसिया कलर नहीं डाल रहे हैं अब इस आलू को हम उबलते हुए पानी में डाल देंगे और इसे हम चला लेंगे अब इसको हम 6-7 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे 6-7 मिनट हो गये हैं आलू हमारा अच्छे से पक गया है इसे हम ज़्यादा नहीं उबा लेंगे नहीं तो इस तूटने लगेंगे अब इसे हम इस ट्रेनर में इस प्रकार से इसे निकाल लेंगे इसे हम इस घंटे के लिए पंखे के नीचे रख देंगे ताकि यह ठंडा हो जाए यह ठंडा हो गया है ठंडा होने के बाद इसे हम धूप में कॉटन के कपड़ा के उपर हम इस प्रकार से इसे फैलाएंगे सारे चिप्स को हम अलग-अलग करके फैला देंगे यह देखिए सारे चिप्स को हम धूप में अच्छे से फैला दिये हैं इसे हम दो दिन तक अच्छे से धूप में सुखा लेंगे चिप्स हमारा सुप क्या है? ये देखिये सुखने के बादी कैसा देख रहा है नेक्ट इसे हम अब तलेंगे आलो के चिप्स को तलने के लिए तेल आपको बहुत गरम होना चाहिए तेल गरम हो गया है तेल से धुआ निकल रहा है अब इसे हम डाल कर इस प्रकार से दल लेंगे इसे हम जल्दी से निकाल लेंगे नहीं तो ये ब्राउन हो जाएगा अगर आप नॉर्मल तेल में डालेंगे तो ये फूलेंगे नहीं इसे हम एक बर्दर में टीसू फैला दिये हैं ताकि ये इक्ट्रा आइल को अब जर्ब कर ले इसके उपर हम इस प्रकार से निकाल लेंगे ऐसे ही करके हम सारे जिप्स को तल लेंगे तो ये हमारे आलू का चिप्स बन कर तयार है इसके नीचे से टीसू अब हटा देंगे और इसे हम थोड़ा चटपठा करेंगे ये हम चाट मसाला ली रहे हैं इसे हम इसके उपर स्प्रिंग कर लेंगे ये काला नमक है इसे भी हम स्प्रिंग कर लेंगे ये हम लालू स्पाउडर लिए हैं इसे भी हम इसके उपर इस प्रकासे डालेंगे इसे हम इस प्रकासे टॉस कर लेंगे ताकि ये अच्छे तरह से मिक्स हो जाए ये हमारा चटपटा आलू चिप्स बनकर तयार है बच्चे को आप बाहर के चिप्स के बज़ाए घर का आप इस प्रकासे बना कर खिलाएए उन्हें बहुत पसंद आएगा इसे में तोड़ कर दिखाती हूँ आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी हुए हैं तो इस चिप्स की रेशिपी को आप शरूर ट्राई करें बहुत ही आसान है इसे बनाना और एक बर बना कर इसे सालो भर खाना है तो इसे बनाना तो बनता है तो शरूर ट्राई करें थैंक यू सो मच पोर वाचिंग बाबाई